लोहिया खास के अधीन पढ़ते गाउन नल में बारात में अचानक चली गोली से 12 साल के बच्चे के पेट में जा लगी हाथसा उस समय घटित हुआ जब सरपंच के हाथ से रिवॉल्वर छूट कर नीचे गिर गई और उससे उठाते समय गलती से ट्रिगर दब गया इस घटना में सरपंच का खुद का हाथ भी जखमी हो गया देर शाम बच्चे को लोहिया से जलंधर सिवल अस्पताल रेफर किया गया गायल बच्चे की पहचान मंदीप सिंग पुत्र मंगा निवासी गाउन नल के रूप में हुई है घटना संबंधी जानकारी देते हुए मंदीप के ताया लेंबर ने बताया कि उनकी भतीजा शाम करीब साड़े चार बजे गाउं से निकल रही एक बारात देख रहा था बारात में गाउं घुग शोर के सरपंच रमेश कुमार शामिल थे इसे बीच सरपंच की रिवॉलवर जमीन पर गिर गई और जिसे एक बच्चा उठा कर सरपंच को पकड़ाने लगा तो अच्छानक ट्रिगर दब गया और गोली पहले सरपंच के हाथ से आर पार होकर उनके भतीजे मंदीप के पेट में जा लगी जिसके बाद मंदीप को घाय लवस्था में लोहिया के सिवल अस्पताल में भरती करवाया गया वही संबंद में थाना लोहिया के S.H.O. से बरजिंदर सिंग से बात की गई तो बच्चे के बयान दर्श कर लिए गए हैं और इस मामले की जाच की जा रही है झाल